जिन्दगी जिन्दा दिली को जान ऐ रोशन वगरना कितने यहां रोज पना होते रहते हैं आज हमें उस शहीदी धर्ती से खड़े होकर इस मुल्क के वरासत को याद करने का मौका मिला है रामपरसाद बिस्मिल को याद करते हैं तो बिस्मिल अजीम अबादी का वो शेर याद आता है ऐ शहीदे मुलक मिल्लत मैं तेरे उपर निसार ले तेरी हिम्मत का चर्चा गैर की महफिल में है अब न एहले बलबले हैं और ना आर्मानों की भीड़ सिर्फ मिट जाने की हसरत एक दिल बिस्मिल में है वक्त आने पर जमाने को खबर हो जाएगी हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है सर फरोशे की तमना अब हमारे दिल में है और आज शहीदों की उस क्रांतिकारी जमीन पर खड़े होकर हमें ऐसे वक्त में संविधान और जाती जंगरना की बात करनी है जब अंग्रेजों से माफी मांगने वाले भारत की जंगे आजादी के खिलाफ खड़े रहने वाले लोग सरकार में बैटे हो और इस मुल्क के हाश्ये पर पड़े लोगों का हक अधिकार चीन लेना चाहते हूं वो अंग्रेजों से माफी मांगते रहे और हमारे पुर्खे अंग्रेजों से आँख में आँख डाल करके भगत सिंग बन करके शहीद होते रहे रोशनलाल बन के शहीद होते रहे रामपरसाद विसमल बन के शहीद होते रहे इसलिए आज सातियों, चुकि ये एक प्रसिक्षड शिविर है, इस प्रसिक्षड शिविर को मैं ऐसे श्रिंखला के रूप में देखता हूँ, वो चेन जो होती है ना एक एक बेडियां जोड करके बनाई जाती है, उसकी अगर एक कड़ी भी कमजोर हो जाए तो चेन वहीं स तूट जाती है, किसे भी राजनितिक दल का प्रसिक्षड शिविर, उस शिंखला की तरह है, कि आखरी पाइदान पर खड़ा उसका सिपाही, और उसके सबसे बड़ी पाइदान पर खड़ा उसका नेता, अब कलपना करिए कि आपके पास तो एक ऐसा बहु आयामी, प्रग अधुनिक भारत के संकलपना में एक काम किया, तो आपको जमीन पर रख करके उनके विचारों को लड़ना है, तो आज के इस प्रसिक्षड शिविर में जब मुझे मोका मिला, कि आप जाती जनगरना विशय, जो कि इस प्रसिक्षड शिविर का केंद्रिय विशय है, लोग ताकतवर लोगों की ताकत का इमतिहान ले सके, कि इस बुरे वक्त से कौन लड़ रहा था, आज अगर आप लड़ेंगे, तो इतिहास में आपका नम दर्ज होगा, कि समाजबादी लोगों ने उस वक्त भी लड़ाई लड़ी, तो वो लड़ाई लड़ने के कई टूल हो स परेगी, तो उसका सबसे केंद्री विशह है जाती जंगरना का, कलपना करिये साथियों, एक देश का मतलब क्या होता है, किसी भूगोल पर खीश दी गई लकीरों के बीच, आने वाले जमीन के टुकडे से देश नहीं बनता है, देश बनता है, तो वहां के नागरिकों से बनता है, वहां के जंदा लोगों से बनता है, और जब ये मुलक आजाद हुआ, और जब देश दिन भारत का संविधान लागू हुआ, उस दिन इस देश ने हजारों साल के अपनी बेडियों को तोड़ा, चाहे वो इस देश के वरासत में तथागत बुद्ध से लेकर, शहीद आजम भगत सिंग हो, इन सब ने जो खाब देखा, वो भारत के संविधान में पिरोया गया, कि अब एक नया भारत बनेगा, तो वो नागरिकों का भारत बनेगा, अब कोई राजा रानी के पेट से नहीं पैदा होगा, वो जंता के वोट से पैदा होगा, और हर जं समाज के हित और देश के हित में टकरा होगा, तो मैं अपने समाज के साथ खड़ा होगा, क्योंकि हजारों साल से इसी देश में मेरे समाज के लोगों को सिक्षा, रोजगार और मानवी सम्मान से बंचित रखा गया, डक्टर राम्मन और लोहिया साब ने जब नारा दिया क संसोपा ने बांधी गांट पिछड़ा पावे सौ में साथ तो समाजवादी नेता डक्टर लोहिया से किसी ने पूछा कि आपको सब को लेकर चलने की बात करनी चाहिए आप तो कह रहें पिछड़ा पावे सौ में साथ डक्तर राममन और लहिया ने कहा कि देखो समाजवाद का तकाज़ा ये कहता है सव से कम नहजार से ज़्यादा समाजवाद का यही तकाज़ा समाजवादी मूल ने कहता है कि आप किसे के हितों का संरक्षन करें तो जो सबसे आखरी पाइदान पर बैठा है उसको अगर उठा कर आप बराबरी पर न खड़ा कर पाएं तो फिर किस बात का समाज बात इसलिए मैं कह रहा हूँ जिसकी जितनी भागेदारी है उसे वो भागेदारी मिलने चाहिए और मैं फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं मंच पर खड़ा हूँ तो मेरी सम्मेदारी है हम जैसे लोग जो आजम करके किसी खेत में गायव हैं शराना छोड़ करके दिल्ले विश्व द्याले तक पहुँच पाए तो ये तब मुंकी महपाया जब इस देश में भारत का सम्मिधान और मंडल कमिशन लागो हुआ